अरविंद पता? एक वहाँ पे पंजाब में लुधियाना में एक सब्ज़ी काय के बनती है बहुत टेस्टी लगती भाजी। सरसों का ही भाजी रहती है वो।
वही सरसों का साग ही होता है वो बाथू सब मिक्स।
चलिए ठीक है, रख दीजिए, ढक दीजिए।
और जिसको ज़्यादा पानी चाहिए और पानी डाल सकते हैं।
हाँ जिसको और चाहिए तो और एक आध बाल्टी डाल दें।
<laughs>
गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों आज संडे है, आप लोग का संडे कैसा बीत रहा है कमेंट करके बताइएगा पूरा वीडियो देखने के बाद। मैंने सोचा कि बहुत दिनों से कोई ब्लॉगिंग आप लोग के बीच में नहीं ला पा रहा हूँ और जान आप जानते भी हैं कि मेरा एक यूट्यूब चैनल है WLBSNews, तो उसमें न्यूज़ कंटेंट मैं अपडेट करता हूँ। वो भी टाइम टाइम पे नहीं कर पाता क्योंकि आप जानते हैं कि एक मैं निजी संस्थान में काम करता हूँ और निजी संस्थान में या गवर्नमेंट संस्थान में भी काम करने वालों का एक वर्किंग टाइम रहता है, उस पीरियड में उसे अपने जॉब में रहना पड़ता है और शाम को बड़ी मुश्किल से वक्त मिलता है। मैं देख रहा हूँ सुबह से रात को बड़ी अच्छी नींद आई, पानी गिर रहा है, बिल्कुल मौसम बड़ा झमाझम है।
हम्म।
आपको सबसे पहले मैं यहाँ का मौसम दिखाता हूँ, फिर उसके बाद और भी कुछ बताऊँगा। ये देखिए पानी गिर रहा है, बिल्कुल पानी गिर रहा है और मौसम इस समय जो सूरज है वो बादल में छुपा हुआ है। दोस्तों आप लोग पोहा खाएंगे क्या? अच्छा आप बताइए कि आपके घर में आज सुबह का नाश्ता क्या बना था, बताइएगा कमेंट करके। आज मेरे घर में जो सुबह का नाश्ता था, हमेशा हमारी मैडम बनाती थी, आज मैंने बनाया। वो क्या बनाया? पोहा। पोहा महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में खाया जाता है नाश्ते में। हमारी मिसेस इस समय किचन में है, लेकिन लाइट गोल है, फिर भी
पर हमारे इधर लाइट गोल है क्या?
लाइट गोल है, फिर भी हम आपको किचन में अंधेरे में लेके चलते हैं।
हम्म। कुछ दिख रहा है? नमो बुद्धाय, जय भीम, गुड मॉर्निंग।
हाँ अब दिख रहा है, अब दिख रहा है।
हम्म अब मैं दिख रही हूँ बाकी
अब ऐसा लग रहा है कि सूरज निकल गया है, चांद निकल गया कि सूरज निकल गया।
सूरज उजाला करता है, चांद नहीं।
पोहा कैसे दिखाऊं?
तो आज
पोहा पोहा लाइट में लाके दिखा दो ना।
हम्म गरम है कढ़ाई।
मैं दिखा कढ़ाई गरम है दोस्तों ये पोहा जो है मैंने बनाया है, पोहा बहुत ही खूबसूरत पोहा है।
आज पोहा किसने बनाया?
अपने मुंह मिट्ठू मियाँ सुने हो ना, मैंने बनाया और मैं अपनी तारीफ कर रहा हूँ, आप लोग खाते तो बताते हैं।
<laughs> और ये चाय मैंने बनाई हूँ।
और ये चाय हमारी श्रीमती जी ने बनाई है, है ना। चाय तो काफ़ी खूबसूरत है, है ना।
Seema.
तो पोहा भी अच्छा है। अच्छा Seema, पोहा तुमने खाया क्या?
नहीं मैंने नहीं खाई थी, मैं पोहा नहीं खाती हूँ।
तो बच्ची ने क्या बताया, कैसा लगा उसे?
डॉली आपको पोहा कैसे लगा? आज केले की सब्जी भी बनाऊंगी।
केले की सब्जी है ना।
हाँ।
तो दोस्तों केले की सब्जी आपने कभी खाई है क्या? अगर खाई है तो बताइएगा, नहीं खाई है तो बताइएगा। आप ये मत बोलना कि नहीं खाए तो क्या खिला दोगे क्या?
अभी लाइट आएगी तब केले के सब्जी की recipe भी बताऊंगी,
खिलाऊंगा नहीं, लेकिन सिखा दूंगा, मतलब सिखा दूंगा नहीं, सिखा देंगी।
सिखा दूंगी।
<laughs> और सीख जाएंगे तो आप खा लीजिएगा, ठीक है ना?
हाँ, यहाँ के जब भी हम सब्जी मार्केट में लेने जाती तो जो भी कोई मिलता है, जैसे लेडीज़ है, पूछती हैं कैसे बनाते हैं, तो आज मैं recipe बता दूंगी, तो मेरी वीडियो देखेंगे तो उनको समझ में आ जाएगा कि केले की सब्जी कैसे बनाते।
हम्म।
लाइट भी आ गई।
<laughs> चलो दोस्तों, लाइट भी आ गई यहाँ पर। दोस्तों जब तक पोहा जो है मेरे दोस्तों जब तक पोहा मेरे हाथ में आता तब तक मैं आपको बताऊं, मेरा बेटा आदित्य जो है महज काफ़ी कम उम्र है, लेकिन अकेले उसे मैंने टूर पे भेजा ताकि दुनियादारी सीखे कैसी है दुनियादारी।
निकल रहा है, टूर पे गया है, टूर घूमने।
और वो लुध नागपुर टू लुधियाना, मतलब नागपुर से लुधियाना गया हुआ, काफ़ी लंबा सफ़र है, 1400 किलोमीटर है।
डॉली आपको और पहुंच चाहिए? हम्म,
लुधियाना आज शाम को चार बजे पहुंचेगा।
तो क्या हो गया?
कल वो छः बजे ट्रेन में बैठा था दोस्तों। तो अभी मेरी बात हुई थी, तो इस समय टाइम हो रहा है कितना, साढ़े ग्यारह हो रहा है। तो साढ़े दस बजे बात हुई थी ना, साढ़े दस बजे हमारी बात हुई थी।
हम्म।
तो उस समय वो आगरा पहुंच गया था, आगरा से आगे पहुंच गया था।
और एक बात और बताओ, आज नगर भोज नहीं बना है क्योंकि मैंने नहीं बनाई।
बताओ। बिल्कुल लिमिटेड बनाया दोस्तों, हम तीन लोग हैं अभी घर पे, तीन मेंबर हैं, तो सिर्फ तीन लोगों के लिए।
तीन लोगों के लिए पोहा नहीं बना, सिर्फ दो लोगों के लिए बना।
हाँ हाँ, तो दो लोगों के लिए बना है तो कम बना कि बहुत सारा बना, बताओ।
आप पूछिए दो लोगों के लिए क्यों बना?
हाँ,
क्योंकि मैं पोहा नहीं खाती, मेरा मोटापा ज़्यादा बढ़ जाता है।
अरे हम तो इतना खाते फिर भी मोटापा नहीं बढ़ता, लेकिन पेट से मोटापा जरूर बढ़ रहा है।
पर पोहा मेरे लिए ज़्यादा हानिकारक है, पोहा चावल, इसलिए मैंने पोहा चावल बंद कर दी हूँ।
चाय चाय कैसी बना, चाय तो तुमने बनाया।
चाय मैंने बनाई हूँ और बहुत अच्छी बनी, आप लोग को भी अच्छी लगी तो पीने के लिए आ जाइए।
<laughs> हाँ
फिर मैं थोड़ी देर बाद केले के सब्जी के recipe बताऊंगी आप सभी को।
ओके। तो दोस्तों मैंने पोहा खा लिया, पोहा सही में अच्छा बना था, वो बहुत अच्छा नहीं बना था लेकिन अच्छा बना था, काफ़ी दिनों के बाद बनाया था, इसलिए जैसा भी बना अच्छा बना था। और देखते हैं कि केले की सब्ज़ी की क्या स्थिति है, कहाँ तक पहुँची गाड़ी, और केले की सब्ज़ी अगर बन रही होगी तो आपको भी दिखा दूंगा, ठीक है दोस्तों।
मैंने सब्जी बनाना अब चालू कर दी, तो ये देखो कितने मोटे मोटे हो गए, अब पकना चालू हो रहा था ये केला।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, ये कच्चे केले लेना पड़ता है क्या?
हम्म, ज़्यादा मतलब हाँ, ज़्यादा समय तक रखती तो पक जाता, इसीलिए अभी इसको जैसे पहले केले को इधर से काटेंगे, फिर यहाँ से ऐसे छिलटे निकालेंगे और छिलटे पन्नी में जमा कर देती, दूध वाले भैया को दे दूँगी, ठीक है।
हाँ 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 हाँ। लेकिन वो ज़्यादा करके ये जो पन्नी है कि नहीं, पन्नी, प्लास्टिक पन्नियों का ज़्यादा उपयोग नहीं करना चाहिए, प्रदूषण बढ़ता है।
हाँ, अब लेकिन उनको दूंगी तो काय में दूंगी, बर्तन में दूंगी क्या?
अच्छा हाँ चलो ठीक है, अब यही तो मजबूरी है।
<laughs> अब ले जाके फिर गैया को डाल देंगे, हैं, और फिर इसको छिलटे निकाल लेंगे अच्छे से, है ना, ज़्यादा निकल जाता है ना, चक्कू से निकालेंगे तो।
हम्म हम्म हाँ
चलो चक्कू से ही निकाल देते, ठीक है।
हाँ हाँ ना, क्योंकि
दो टुकड़े कर दिए। अब दो टुकड़े करने के बाद चार, ठीक है?
हाँ। अच्छा उसके चार पीस करना है मतलब हाँ बीस से दो है ना?
हाँ। अब एक और केला है।
एक और काट के दिखा दो फिर बाद में हमारे दर्शक तो काफ़ी समझदार है ना, काट लेंगे वो।
हाँ। खाना तो सभी बनाते हैं, पर केले के कुछ कुछ जगहों में केले की सब्ज़ी नहीं बनती है, बाकी हमारे यूपी बिहार में बनती है।
हाँ। यूपी बिहार में बनती है क्या?
हाँ, हमारा तो फेवरेट है केले के सब्ज़ी, परवर, ये सब चीज़ें हमें बहुत पसंद आती है।
यूपी बिहारियों को लोग गलत नज़रों से क्यों देखते हैं? गंदी नज़रों से, मतलब उनके प्रति लोगों की मानसिकताएं थोड़ा सा अलग टाइप की रहती है।
गंदी।
बोले अरे बिहारी है, अरे यूपी।
लेकिन यूपी बिहार के लोग सबसे अच्छे होते हैं, उनके मन में किसी के प्रति गलत भावना नहीं होती है।
हाँ। हम्म, बहुत सारे देखे हैं कि खराब भी रहते
क्यों? अब लोग हर जगह के लोग खराब होते हैं, है ना? है यूपी बिहारी को गलत मत बोलना,
नहीं वो नहीं बोल रहा मैं गलत, लोगों
सभी जगह के लोग सब प्रकार के होते हैं, है ना?
लोगों की मानसिकता बता रहा हूँ।
हाँ, कहाँ पे खराब लोग नहीं है, कहाँ पे अच्छा लोग नहीं है, सभी जगह पे अच्छे बुरे लोग हर जगह मिलेंगे।
तुम्हारे पास तो तथागत बुद्ध का अच्छा उदाहरण है, उनका उदाहरण नहीं दे रही हो तो मैं क्या कर रहा हूँ? अपने बचाव में कोई दलील दे नहीं पा रही आप।
क्या बात कर रहे हो?
तथागत बुद्ध को ज्ञान भी तो बिहार से मिला
हाँ तो वो तो है,
और उन्हीं के कारण बिहार नाम पड़ा।
तो इसीलिए तो बिहारी अच्छे होते हैं। <laughs>
लेकिन अपनी दलील दलीलें नहीं है आपके पास कुछ।
नहीं तो है, बताने की जरूरत ही नहीं है, गया चले जाओ, बुद्ध को देखो क्या अभी सब्जी देखो, अच्छे होते हैं।
चलो चलो केला के, के चलो केला।
हम किसी को अच्छा बुरा नहीं बोलेंगे, क्यों?
हम्म
सभी जगह के लोग अच्छे बुरे होते हैं, जिसका दिमाग खराब होगा वो बुरा होगा, जिसका अच्छा होगा वो अच्छा होगा, क्यों?
बिल्कुल सही।
हम्म।
अब गरीबी है वहाँ पर, थोड़ी सी गरीबी हो गई है तो है ना, कहीं ना कहीं इसलिए मेहनत मजदूरी करने पूरे इंडिया में घूमते रहते हैं, तो लोगों को लगता है कि थोड़ा से हाँ।
अपनी अपनी सोच पे निर्भर करता है कि अपन क्या सोच, अच्छे नहीं हैं।
चलिए ठीक है, अपना टॉपिक है केले का ना।
केले के टॉपिक है, पर गरीब लोग भी अच्छे होते हैं, अमीरों से, से लाख गुना अच्छे ही होते हैं, क्योंकि वो रिस्पेक्ट करते हैं हर इंसान के।
सही बात। कितने चम्मच केले, मतलब सॉरी कितने चम्मच तेल?
अब वो तेल तो मैं मेरे हिसाब से डालूंगी।
अच्छा, जिसको कम लगता है वो कम डाल सकता।
हाँ, अब इसमें कम तेल आता है तो इसको दो तीन चम्मच जिसे डालने ही पड़ेंगे, सब्जी में थोड़ा सा अच्छा लगे, बिना तेल के कोई सब्जी नहीं है ना।
हम्म सही बात, सही पकड़े।
सही पकड़े। भाभी जी घर पे हैं क्या?
हम्म,
तो बहुत जल्दी बन जाएगा अभी फटाफट। मेरे सब्जी बनाने के तरीका बहुत आसान है, कोई भी सब्जी खाना बहुत जल्दी बनाती हूँ मैं।
ऐसा है क्या? लपड़ धपड़ नहीं नहीं नहीं, सॉरी सॉरी।
खाना अच्छा बनाती हूँ।
हम्म, सही है। हम्म, चलो ठीक है, बनाओ।
ऐसा कोई कोई भी हमारे घर में खा के गया है, तारीफ ही किया है। भंते जी जब आए थे लद्दाख वाले, हाँ, तो उनने क्या बोले थे?
कहाँ से? लद्दाख वाले बनते ना। हम्म, बहुत अच्छा बनाती हूँ Seema तुम खाना।
हम्म?
हाँ अब कोई भी खाएगा तो अप्रिसिएट तो करेगा।
ऐसा नहीं है अच्छा।
चलिए चलिए केले की सब्ज़ी केले।
हाँ। पर मुझसे ज़्यादा आपकी मम्मी अच्छा बनाती ना, क्योंकि आप अपनी मम्मी का तारीफ़ ही करोगे।
तो नहीं तो बनाती है अच्छा तो भाई अच्छा बनाती तो अच्छा बनाती है ना। तू भी अच्छा बनाती है ऐसा नहीं।
हाँ। हाँ तो मैंने भी उन्हीं से सीखा है।
हाँ हाँ चलिए।
शादी के पहले तो आता नहीं था ज़्यादा। दाल चावल रोटी सब्ज़ी बनाना आता था।
हम्म हम्म हम्म। तो ये इतना सारा मसाला सब डालना है क्या?
इसमें से थोड़े थोड़े डालूँगी, पर ये ये मसाला मैंने घर पे बनाया है खुद।
हम्म। कैसे अपने हाथ से पीसी हो?
मिर्ची मार्केट से लाई हूँ, उसको धोई हूँ, सुखाई हूँ, फिर मशीन में ले जाकर पिसाई हूँ। हल्दी मार्केट से लाई हूँ, पर उसको धोई हूँ, पानी में फुला कर रखी, फिर सुखाई हूँ, पिस, फिर पिसाई हूँ। तो पहले तो वो लाल कलर दिख रहा था, अभी पीला आ गया है।
हम्म, उसका जो सही कलर है वो उसमें आ गया।
आ गया। हम्म, नहीं तो मम्मी बोल रही थी बरसात लग गया इसीलिए लाल हो गया।
हम्म।
ये धनिया पाउडर भी मैंने घर में ही बनाई हूँ।
अच्छा ये धनिया पाउडर जब बन पिसवाई हो आपने?
हम्म, इसमें मीठी नीम की पत्ती डाली थी, आपको याद है?
मीठी के नीम की पत्ती डाली हाँ।
क्या क्या डाली थी इसमें?
मीठी नीम की पत्ती जीरा और काली मिर्च और लौंग हम्म।
और काली मिर्च, लौंग। तो इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और देखने में भी सुंदर है।
हाँ वीडियो में भी खुशबू आ ही जाएगी।
अब <laughs> चलिए अब मैं इसमें जैसे केले की सब्ज़ी बनाते हैं या कोई भी सब्ज़ी अच्छा टेस्टी बनाना रहता है तो क्या करना पड़ता है?
हम्म।
गरम मसाले के उपयोग करना पड़ता है। लेते
इसमें काली मिर्च के कितने हैं लगभग?
काली मिर्च है, मैं अभी गरीब गरीबी चल रही है।
चार पाँच हैं पाँच अच्छा अभी बिजली महँगाई लगी।
किराने आया नहीं घर में तो इसीलिए अभी छोटे से तेज़पात है, लौंग है।
क्या करें पेमेंट इतनी कम है। करते वहाँ पेमेंट ही नहीं बढ़ा रहे अब क्या करें हैं?
हाँ।
<laughs> चलिए।
पेमेंट ईमानदारी से सामान बढ़ाना चाहिए क्या? और थोड़ा सा जीरा डाल दी।
अरे किस किसी की बढ़ा दिए हैं किसी के बढ़ाए नहीं अब क्या बता अब ये सब बातें वीडियो में बताना अच्छा नहीं लेकिन क्या लेकिन दर्द होता है तो आवाज़ निकलती है ना।
हम्म, ठीक है। हम्म, कुछ नहीं होता। जी रहे हैं ना, कमा रहे हैं, खा रहे हैं।
जीरा जीरा। हम्म।
हम्म, अब थोड़ी सी एक मिर्ची पड़ी थी तो काट के इसमें डाल देती हूँ।
पड़ी थी मतलब? रखी थी यहाँ पे?
हाँ, पोहा में आपने बचा दिए थे ना एक मिर्ची, लहसुन और कटी मिर्ची और ये प्याज।
अच्छा हाँ सुन हाँ।
मिर्ची तो नहीं डालती लेकिन पड़ी थी तो डाल दिया।
गैस का जो प्रेशर है ज़्यादा तेज़ तो नहीं है क्योंकि जल जाएगा। हाँ हमको भी आता बनाना हमको भी समझते हैं।
हाँ, मद्दा कर हाँ तो मद्दा कर दिया। ठीक है।
इसको हल्के आँच में भूनेंगे हम है ना?
हम्म।
गुलाबी गुलाबी कलर हो जाए तब तक भूनते रहेंगे।
हाँ। थोड़ा सा लाल हो जाए,
हम्म।
तेज करेंगे तो जल्दी लाल हो जाएगा और मद्दा करेंगे तो थोड़ा
जल्दी क्या जल ही जाएगा सब का, काला हो जाएगा बेचारा। हाँ।
मसाला भूज के डालूं कि पहले डाल दूं?
अब जैसा तुम डालती हो वैसा डाल दो।
ठीक है, आज
मैं क्या करता हूँ कि मसाला जो है ना एक प्लेट में डालता हूँ और उसमें पानी डाल देता हूँ उसको पहले गीला कर लेता हूँ मिक्स कर लेता हूँ फिर डालता हूँ।
हम्म हम्म इसमें पानी में डाल देंगे।
अच्छा पानी में डाल के रख देंगे उसको ना।
हाँ हाँ धोना पड़ेगा ना क्योंकि वो बाजार से आया है। ठीक है।
तो ऊपर का जो गंदा छिलका रहता है वो साफ़ ही हो गया।
ऐसे में ज़्यादा मेहनत नहीं करने पड़ते हैं। डाल दिए इसको थोड़े से ऐसे मस्त इसको पकने दिए।
हम्म।
इसको चुड़ाने के चुड़ाने के लिए इसको नमक डालना पड़ेगा और इसमें मसाले भी डालेंगे, उसी अंदाज से नमक डालेंगे।
इन्हीं सोरा अच्छा। चुड़ाने के लिए मतलब इसको गलाने के लिए बोलते हैं। हम एमपी एमपी तरफ़ के लोग जो है ना, बहुत सारी हमारी जो लैंग्वेज है क्षेत्रीय, दूसरे लोग नहीं समझ पाते हैं।
हाँ पकाने के लिए। हाँ हाँ
हमें तो लगता है कि हम लोग शुद्ध हिंदी बोल रहे हैं।
हाँ। पकाने के लिए इसको कि जल्दी पक जाए, नमक कोई भी चीज़ को पकाने में मदद करता है।
हाँ। हम्म, जैसे हरियाणा और दिल्ली के लोग खाने को क्या बोलते हैं मालूम है?
क्या बोलते हैं?
खाना।
खाना।
ओए खाना दे यार जल्दी खाना।
अब यहाँ पे मराठी वाले मिलते हैं तो जेवण झाला रे।
हम्म। जेवण झाला रे नहीं जेवण झाला का?
जेवण झाला क्या?
क्या नहीं का?
कुठे चलली कुठे?
हम्म, चलो ये ये क्या हुआ केले का क्या हुआ ये
हम्म? पक रहा है अभी मध्य पे, ठीक है?
हम्म, तब तक
अब इसमें मैं थोड़ा सा जैसे धनिया पाउडर डालूँगी, ठीक है?
ये कितने चम्मच?
दो,
और ये तीन चम्मच तुमने धनिया पाउडर डाल दिए।
तीन हम्म, एक, दो, तीन, क्योंकि मेरी मिर्ची बहुत तीखी है।
एक दो तीन। लाल मिर्च जो है तीन है। हाँ।
और एक चम्मच हल्दी, बराबर कलर आ जाएगा, ठीक है?
हल्दी एक चम्मच हल्दी।
अब इसको ऐसे मध्य पे इसको इसमें पकने दूँगी।
हम्म।
नमक भी डाल दी हूँ, ठीक है?
हम्म। हम्म।
और इसको और टेस्टी बनाने के लिए इसमें कौन सा मसाला डालूँगी बताओ?
मोर छाप मसाला।
नहीं,
हाँ।
शाही पनीर, एवरेस्ट शाही पनीर।
एवरेस्ट वाले ने कुछ पैसा दिया है का?
नहीं, टेस्ट अच्छा दिया है।
अच्छा टेस्ट अच्छा। हमको लगा कि पैसा ऐसा दिया है तुमने।
एवरेस्ट वाले ने कुछ ज़्यादा स्पेशल टेस्ट बताया, बनाया इसमें।
अच्छा लगता मतलब क्वालिटी अच्छी।
हाँ तो इसीलिए इसमें थोड़ा सा इसको डाल दूँगी।
ये थोड़ा सा है क्या?
ये थोड़ा सा मतलब आधा डाल दूँगी और आधा बचा दूँगी, दूसरी सब्ज़ी में काम आ जाएगी।
हाँ वो तो मैंने बोला। हाँ तो ये भी तो पनीर टाइप का दिख रहा है केला बिल्कुल। ऐसा लग रहा है कि
हाँ और जब हमारे, मेरे सोयाबीन का बड़ी बनाती हूँ, मेरे बेटे को बहुत पसंद है, तो ये यही मसाला डालती हूँ मैं।
हम्म
और जब दूसर को, जब आलू भटे का सब्ज़ी बनाती हूँ तो कौन सा मसाला डालती हूँ पूछो?
हम्म। कौन सा मसाला डालती हूँ बताओ।
सुरुचि गोल्ड मसाला।
कंपनियों का नाम लेना ज़रूरी है क्या?
नहीं, बताना पड़ेगा ना, खाते हैं तो नमक खा के नमक हरामी नहीं करनी चाहिए।
हाँ सही बात। जो नहीं जो हमारे बिहार के लोग हैं यूपी के लोग हैं वेस्ट बंगाल के हैं उड़ीसा के हैं असम के हैं चेन्नई के हैं आंध्रा के हैं तेलंगाना के हैं लद्दाख के हैं जम्मू कश्मीर के हैं कोई ज़रूरत थोड़ी कि वहाँ सुरुचि का मसाला लोग यूज़ करते हैं?
हाँ। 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 हम्म। हाँ।
करते हैं, सुरुचि फ़ेमस कंपनी है और एवरेज भी देखा जाए तो तो हर हर जगह ये जाता है तो लोग यूज़ करते ही हैं।
हाँ एवरेस्ट तो खैर टीवी गोदी मीडिया में इसका तो एड बहुत आता है।
तो केला पक रहा है तो इसको थोड़ा सा पकने दीजिए, जब पक जाएगा तो मैं बताऊंगी, है ना।
अच्छा लगभग अच्छा पक जाता है तो कैसा कर, चेक करना पड़ता है तो लोगों को तो पता ही होगा वैसे।
हाँ तो जब मैं ऐसे चम्मच से काटूँगी, कट गया।
अच्छा चम्मच से उसको थोड़ा टच करना पड़ेगा।
हाँ और दो चार टुकड़ा कर दूँगी। तो इसको अभी मैं मध्य पे इसको पकने देती थोड़ी देर। मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी, फिर बता दूँगी ना।
अच्छा हाँ फिर ढक दो इसको, है ना।
हम्म सब्जी पकी कि नहीं देखते हैं। बीच बीच में इसमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ता है।
अच्छा बीच बीच में पानी डालना पड़ता है ना।
हाँ जैसे थोड़ा सा मैंने भी हाँ थोड़ा सा एक बार डाली हूँ तो अभी पका कि नहीं देख लेती हूँ।
हम्म, डाली हो ना थोड़ा थोड़ा। अच्छा। हम्म हम्म।
अब जैसे आप उधर चले गए थे ना तो मैंने थोड़ा सा डाली हूँ।
ओके।
अभी पर, पर पक्का नहीं है अच्छे से।
अच्छा।
तो अभी मैं इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देती हूँ
हाँ।
और इसको मध्य पे पकने देती हूँ, ठीक है।
अच्छा धीमे आंच में।
हाँ धीमे में, ये तो फिर जल जाएगा।
हम्म। ओके।
फिर थोड़े देर बाद देख लेंगे, पक गया तो हो जाता है। पानी अपने हिसाब से डाल।
अच्छा पानी कम ही डालना है कि तर्री वाली अगर बनाना है?
अब ज़्यादा रसा चाहिए, ज़्यादा मतलब इसमें
जा महाराष्ट्र के लोग तर्री बहुत खाते हैं ना, तर्री।
हाँ ज़्यादा तरी चाहिए तो थोड़ा सा और पानी डाल दीजिए, है ना।
हाँ।
और पकने के लिए तो पानी चाहिए ही इसको, और मेरे को ज़्यादा तरी नहीं चाहिए, है ना।
हाँ हाँ। ओके मेरे को भी नहीं चाहिए।
हाँ सूखा टाइप से, तो बस इतने में हो जाएगा।
हाँ।
ये पानी सूख जाएगा, पक जाएगा, फिर अपन रोटी के साथ खा लेंगे।
ठीक है। Okay okay.
तो एक बार और इसको दिखा देंगे जब पक जाएगा तो कैसी बनी है, है ना।
चलिए ठीक है, रख दीजिए, ढक दीजिए।
और जिसको ज़्यादा पानी चाहिए और पानी डाल सकते हैं।
हाँ जिसको और चाहिए तो और एक आध बाल्टी डाल दें।
<laughs> हाँ फिर नमक भी डालना पड़ेगा उस हिसाब से, नहीं तो फीका हो जाएगा।
हैं? सही। हाँ तो उतना तो समझते हैं सब। देखते हैं सब्जी बनी कि नहीं बनी, काफ़ी देर हो गया है है ना, नहीं तो बीरबल की खिचड़ी बन जाए पता चल रहा।
हम्म।
क्यों Seema कहीं बिजी है क्या?
नहीं
अच्छा सब्जी बनी कि नहीं बनी?
अभी अभी तो डाल दी। हाँ बन गई है सब्जी, देखो।
सब्जी बन गई, बताओ। हाँ तो ये बन चुकी है, अगर टेस्ट चेक करना है तो कैसे करेंगे?
हम्म पक गई है, बन गई है।
अच्छा। हम्म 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 हाँ हाँ हाँ।
ये कट गया ना, तो सब्जी हो गया सूखा, बन के हो गई तैयार, ठीक है।
और ये अभी किससे बात चल रही है, अरविंद से?
हाँ
अरविंद कैसे हो?
अब
ठीक है आप बताइए।
हाँ हम भी ठीक है। और बताओ कुछ, केले की सब्जी भेज दूँ यहाँ से?
तो अब दिखा।
भिजवा तो बहुत मेहरबानी होती।
हम्म।
मैंने आलू की सब्जी
क्या?
पर देख ले, अच्छी लग रही है।
हाँ अच्छी तो दिख रही है।
दिखने में अच्छी दिख रही है, खाने में भी अच्छी लगेगी। बंद कर दी गैस। अब ये हमारी सब्ज़ी हो गई तैयार। बोल।
बो, बोलो अरविंद, वहाँ पे जो पंजाब में हाँ, अभी सरसों का साग बनता होगा कि नहीं?
हाँ जी।
सरसों का साग, मक्के की रोटी।
साग वैसे रेस्टोरेंट पे मिल जाएगा बढ़िया बढ़िया।
हाँ।
लेकिन जो सरसों का साग खाने का जो स्वाद होता है वो ठंडी के टाइम ही
अच्छा, ठंडी के समय है ना?
मिल जाएगा लेकिन इस टाइम वो टेस्ट नहीं मिलता है जो उस टाइम मिलेगा।
अच्छा। हम्म।
पर
के और सरसों के में ही अच्छा लगता है बहुत।
पर देखो हम्म अरविंद, पता? एक वहाँ पे पंजाब में लुधियाना में एक सब्ज़ी काय के बनती है, बहुत टेस्टी लगती भाजी। सरसों का ही भाजी रहती है वो।
वही सरसों का साग ही होता है वो बाथू वाथू सब। हाँ, ये दूध दही तो जब चाहिए तब दूध दही लस्सी मक्खन।
अच्छा।
यानी यहाँ का सबसे फेमस फूडिंग है सरदार जी लोग का।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।
जी सब्सक्राइब कर ले
हाँ?
और बेल आइकन को दबा दे।
और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखें, शेयर भी करें।